विश्व पटल पर भारत का बढ़ता प्रभाव। भारत, वो देश जो 15 अगस्त उन्नीस को आज़ाद हुआ, ने 2022 में अपना 75वां स्वतंत्रता दिवस मनाया, जिसे आज़ादी का अमृत महोत्सव के रूप में मनाया गया। भारत ने यह प्रण लिया है कि दो अपने 100वें स्वतंत्रता दिवस पर जब वह अपनी आज़ादी का अमृत काल मना रहा होगा, उस वक्त तक भारत एक विकसित राष्ट्र के रूप में जाना जाए। भारत तेजी से अपनी रक्षा बजट को बढ़ा रहा है और अपनी सैन्य शक्ति को मजबूत कर रहा है। वर्तमान में दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी सेना भारत के पास ही है। इसके अलावा यह कई देशों को रक्षा उपकरण निर्यात भी कर रहा है, जो अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा में इसके बढ़ते प्रभाव में योगदान दे रहा है। पिछले 75 वर्षों में भारत ने निरंतर विकास और परिवर्तन देखा है। विश्व पटल पर इसके बढ़ते प्रभाव का सबसे महत्वपूर्ण संकेत सितंबर 2023 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के मेजबान के रूप में इसकी भूमिका है। यह वैश्विक मामलों में भारत के महत्व के बारे में अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की मान्यता को दर्शाता है। अंतरिक्ष अन्वेषण में भी भारत की उपलब्धियां उल्लेखनीय रही हैं। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने तब इतिहास रच दिया जब 23 अगस्त 2023 को चंद्रयान तीन चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक उतारा। इससे पहले किसी अन्य देश ने यह उपलब्धि हासिल नहीं की थी। इसके अलावा 2 सितंबर 2023 को भारत ने अंतरिक्ष अनुसंधान और सौर प्रौद्योगिकी के प्रति अपनी प्रतिबद्धता को प्रदर्शित करते हुए अपना पहला सौर मिशन आदित्य एल वन लॉन्च किया, जिसका लक्ष्य अंतरिक्ष विज्ञान के बारे में हमारी समझ को बढ़ाते हुए सूर्य की सबसे बाहरी परत का अध्ययन करना है। स्वास्थ्य सेवा के क्षेत्र में भारत में दवाओं का उत्पादन और एक्सपोर्ट में बढ़ रहा है। जेनेरिक दवाओं के उत्पादन से दुनिया भर के गरीब लोगों के लिए सस्ती स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध हो रही है। भारत लोगों को गरीबी रेखा से ऊपर उठाने में उल्लेखनीय कम कर रहा है। अगर आपको लगता है कि यह वीडियो जानकारीपूर्ण है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें। देश का विशाल रेल नेटवर्क दुनिया का सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है, जो कुशल परिवहन और कनेक्टिविटी की सुविधा प्रदान करता है। सड़क परिवहन, वायुयान और मेट्रो रेल का भी तेजी से विकास हो रहा है। विदेशी मुद्रा भंडार लगातार बढ़ रहा है। भारत के शेयर बाजार लगातार आसमान छू रहे हैं, जो विदेशी संस्थागत निवेश को एफआईआई को आकर्षित कर रहे हैं। यह भारत की आर्थिक संभावनाओं में वैश्विक विश्वास को दर्शाता है। इसके अतिरिक्त मोटा अनाज जैसे भारतीय सुपरफूड दुनिया भर में लोकप्रियता हासिल कर रहे हैं, जो देश के कृषि क्षेत्र में जबरदस्त योगदान दे रहे हैं। हरित क्रांति के प्रति इसकी प्रतिबद्धता ने न केवल इसकी विशाल आबादी के लिए खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित की है, बल्कि भारत को दुनिया के लिए कृषि विशेषज्ञता का स्रोत भी बनाया है। यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस यूपीआई दुनिया को भारत ने ही दिया है। भुगतान प्रणाली के विकास के साथ डिजिटल वित्त में भारत का योगदान उल्लेखनीय है। इस नवाचार ने लोगों के लेन देन के तरीके को बिल्कुल बदल दिया है और अन्य देशों के लिए एक उदाहरण स्थापित किया है। अपने बढ़ते कृषि क्षेत्र और मजबूत अर्थव्यवस्था के साथ भारत आज दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्थाओं में से एक है। दो तक भारत की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था और एक विकसित राष्ट्र बनने की इसकी प्रतिबद्धता भविष्य के लिए इसके दृढ़ संकल्प और दृष्टिकोण को दर्शाती है। अंत में हम यह कह सकते हैं कि विश्व पटल पर भारत का प्रभाव निसंदेह बढ़ रहा है। अंतरिक्ष अन्वेषण से लेकर रक्षा क्षमताओं तक, स्वास्थ्य सेवा से लेकर वित्त तक और कृषि से लेकर डिजिटल नवाचार तक भारत वैश्विक प्रगति में महत्वपूर्ण योगदान दे रहा है। जैसे जैसे यह दो के लिए अपने लक्ष्यों की दिशा में काम कर रहा है, भारत का बढ़ता प्रभाव विश्व पटल पर एक उज्ज्वल भविष्य के लिए गर्व और आशा की किरण लाता है।